केदारनाथ के तीड पुरोहितों ने देश के पीम को लिख दिया खूनी पत्र एंकर प्रीत सच्चदेवा विश्व विख्याद 11 जोती लिंग केदारनाथ धाम के तीड पुरोहितों का देव इस्थानम के विरोध में दो साल से चल रहा आंदूलन अब तेच होता जा रहा है जी हाँ बुदवार को केदारनाथ धाम के तीड पुरोहित संतोष दिवेदी ने देश के प्रदानमंती नरेनमोली को अपने खून से पत्र लिखकर बोड को भंग करने की मांग की इसके अलावा पुरोहित ने धाम से सरकार और देव इस्थानम बोड के खिलाब जम कर प्रदर्शन किया देव स्थानम बोड का गटन हुए दो साल का समय हो चुका है जब से बोड का गटन हुआ है तब से उत्रखन के चारो धामों में तीत पुरोहित का आंदोलन जारी है किदारना धाम में विगत दो माहपूर्व बोड के विरोध में साथ दिन तक शीरसन आंदोलन करने वाले अखिल भारती तीत पुरोहित समाज के युवर राष्ट उपाद्यक्ष अचारे संतो श्रिवेदी ने बुद्वार को अपने खून से लिखा पत्र देश के प्रदानमंती नरेमि मुदी को भेजा है खून से लिखे हुए पत्र में उन्होंने कहा है कि देव स्थानम बोड का गठन करके सनातम धं की पुरोणिक परमपराओं के साथ छेड़ छाड़ हुई है विगत दो वर्षों से उत्रखंड के चारो धाम के तीत पुरोहित का बोड के खिलाफ आंदोलन चारी है ऐसे में प्रधानमंत्री को अपने इस तर से बोड को शीक्र भंग करना चाहिए उन्होंने कहा है कि तीत पुरोहित को प्रधानमंत्री से बहुत उमीद थी लेकिन तीत पुरोहितों की उमीद धरी की धरी रह गई सरकार और बोड के विरोध में रैली निकाल कर पदर्शन करते हुए तीत पुरोहितों ने कहा है कि अब बोड को भंग करने के लिए आरपार की लड़ाई की जाएगी पुरोहित अब आमरन अंशन करने पर बैट गए हैं किदाना धाम में अब तीत पुरोहितों का आंदोलन तेज होता जा रहा है पुरोहित प्रते एक दिन मंदिर परिसर से लेकर हैली पैट तक रैली निकाल कर पदर्शन कर रहे हैं और धरने पर बैठे हुए हैं